अलो फ्रेंस कैसे हैं आप भड़ियां मस्त रहिए चस्त रहिए और अंटर्टेन्मेंट का मज़ा लेते रहें देखें जब भी कोई नया शो आता है और उसमें हमें अपने पॉपुलर सितारे नजर आते हैं तो मोस्ली उसे ज़्यादा जो है शो से ज़्यादा सर्च किया ज फिर यह हफते का लेने वाले यह पर एपिसोड का कितना लेते है慨 जब इन्न सितारों की सैलि को देखकर फैंस का मन्वी करता है क्यों न हमें भी इसी कि जाना चाहिए क्योंकि इसी कि जाना पैसा है ऐसे में काफी वार सितारे पहुचने की पूरी कोशिस करते हैं लेकिन भाई कहते हैं न हर कोई इस फिल्ड में जाना चाहता है लेकिन फिल्ड में तो वही जाएगा जिसकी किस्मत में लिखा है ऐसे में बात करते हैं बिग बोस 17 की जो सुरू हो चुका है जहां पर सभी सितारे नजर आच चुके हैं और उन सितारों ने कितना पैकेज लिया है बिग बोस के घर से या वो कितना ले रहे हैं तो चलिए बताते हैं सबसे पहले मैं बात करूंगे आपके मुनावर फारुकी की जो की लोक अप के बीनर रह चुके हैं ऐसे में जो हैं काफी इच्छा थी इनकी कि मैं बिग बोस में जाओ यह खतरों के खिलाड़े में आखिरकार इनकी वो तमन्ना पूरी हुई पिछले साल भी इन्होंने ट्राइ किया था लेकिन कहते हैं न कि फिलहाल जब लीखा है तभी पहुच होगे तो ऐसे में जो है मुन इनका चोपड़ा की बेहन ऐसे में जो हैं इनकी सुर्खिया कुछ जादा ही है सब इनसे बिग बोस में पहले ही दिन इतना नराज हो गए कि नोमिनेट में इनका नाम दे दिया ऐसे में जो है मैडम ले रही है 15 लाक रुपी है हफते का तो ऐसे में सबसे जादा फीस अभी ऐसे में जो है बिग बोस ने कीलियर प्रोमो में बता दिया है कि जो मेरे शो के लिए हित में होगा मेरे लिए मैं वही करूँगा तो ऐसे में अंकीता लोखेंडे जो है 12 लाक रुपी ले रही है हफते का और उनके पती जो विकी है वो 5 लाक रुपीया ले रहे है पर हफत आपके प्यारी आश्वरिया का खेल पसंद आ रहा है उसी के बीच में बात करें कि आश्वरिया ने बारा लाग रुपीय लिया है हफ्ते का और बात करें सेवन लैफ जो है वीक का लिया है आपके नील भटने फिर आते हैं आपके प्यारे अभिशेक कुमान जिन्हें आप इशा मालविया के साथ रिस्तों में जुड़ते हुए देखा है ऐसे में जब से आए हैं सब पे ही गुस्ता दिखा रहे हैं जैसा ऐसे लग रहा है भार की दुनिया से गुस्ते से भरे हुए है अब जो है बिग अब बात आती है आपकी प्यारी सी यह तैना मीडिया में छा चा कर आपको खुदी मीडिया वालों ने यह बुला लिया है जिगरा वोरा ऐसे में यह काफी अच्छा खेलने की उमीद रखती है यह क्योंकि गेम को पलटना बहुत अच्छी तरह जानती है बाकी तो बिग ब इसे में इनको जो है साड़े साथ लाग रुपिया पर एपिसोड का मिल रहा है ऐसे में उमीद है कि इनके फैंस फ्लोईं इने काफी सपोर्ट करेंगे फिर आती है आपकी रिंकु धवन इससे पहले आप इने जो है तितली जैसे शो में भी देख चुके है वैसे यह काफी पॉपुलर है ऐसे में जो है तितली की सास का रोल कर चुकी है ऐसे में तितली तो बंद हो रहा है अभी आपको बिग बोस के घर में नज़र आई यह वन वीक का फोर लैक रुपीस ले रही है फिर आते हैं आपके प्यारे नाविद सोल जो कि यह काफी चर्चाओं में थे लेकिन अभी दे कब बिग बोस में का कुछ खेल पसंदी नहीं आया किसी को जैसे इनकी चर्चाओं थी ऐसा यह कुछ खेल नहीं रहे है कुछ खास खाम कर नहीं रहे है तो ऐसे में यह फोर लैक पर वीक का ले रहे है फिर आती है आपकी प्यारी सना रसे भाई जो है यह ले रही है पर वीक का फीर आती है आपकी इशा माल जिया जिनका खेल फैंस को पसंद आ रहा है यह कहें इनका परफोर्मेंस ठीक ठीक लगाए यह नहीं कह सकते बहात अच्छा लगा जैसे प्रियंका ने एक दम से जलवा दिखा दिया था वह चीज इनमे नजर नहीं आई है पर week का अब बात आती है आपकी सबसे प्यारी सोरियां बनसल की ऐसे में ये 7 lakh ले रही है और अपने जलवे भिखेरने की पूरी तैयारी कर चुकी है बिग बॉस में फिर आपके प्यारे आते हैं सनी आरिया सनी आरिया जो है आपके 3 lakh 50 thousand ले रहे हैं per week का फिर आते हैं आप को देखकर इने दिया जाएगा वैसे टू तो मीलेगा ही मिलेगा पाकी इनका गेम देखा जाएगा उसके अकॉर्डिंग इन्हें 4 लाग भी मिल सकता है तो ऐसे में बिग बोस ने पूरी पैसी की बर्चाफ की है इतने सारे सितारों को लेकर आए है इस बार सितारे भी कुछ जादा ही नजर आ रहे है तो ऐसे में उमीद है कि Big Boss इतनी income निकाल लेगा उमीद है पूरी है ऐसे में आपको क्या लगता है किसकी salary सबसे कम है according to Big Boss के या किसको फाल तुमें इतना package दिया जा रहा है या कौन जो है TRP निकाल सकता है कमेंट करके जरूर बताइए बाकी जानकारी के लिए डियर लाइक सबस्क्राइब दोनों बंदे